Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. तो सर तुम्हारा भाई आ गया है तुम्हारे लिए एक और शानदार जानदार मजेदार चीज लेकर। वो क्या है सर? FR के कुछ बहुत ज्यादा बहुत इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी टॉपिक्स। सर ये क्या नया लाए हो, ये सब बताऊंगा, लेकिन उसके पहले सब्सक्राइब किए बिना सुनना ना, यही तो तकलीफ है। और मैंने सुना है सब्सक्राइब करने पे पांच मार्क एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, नहीं मानते करके देखो। उसके अलावा ये जो फाइल है लिखने की जरूरत नहीं है बैठकर, ये मैं अपने Telegram पे आपके लिए डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का लिंक है, वो ज्वाइन कर लेना और ये फाइल आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो लिखने का जरूरत नहीं, फटाफट से सुन लो, शॉर्ट सा वीडियो रखूंगा, ठीक है। Now what are these topic sir? Sir ABC है भाई, एबीसी को तुम लेते गलत वे में हो। आधे लोग ए बी करते, सी छोड़ जाते थे, फिर आईसीआई सी पूछता था एग्जाम में, फिर तुम बोलते थे हाय क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया। तो ये एबीसी नहीं है भाई। तो क्या है सर ये? ये मैंने बेसिकली आपके पूरे FR को ना कुछ कैटेगरीज के अंदर बांट दिया है वेटेज वाइज। मतलब आपके लिए मैंने कुछ पांच से छह कैटेगरी बना दी है और उसका वेटेज डिफाइन कर दिया है। तो सपोज अभी क्या होता है, देखो जिसका FR अच्छा चल रहा है, जिसका FR एक बार पढ़ लिया, एक बार रिवाइज कर लिया, मॉक टेस्ट वगैरह भी देते हुए चल रहे हो, भाई वेरी गुड, आप सिर्फ ये वीडियो देखकर चेक कर सकते हो कि आपने वो सारे कैटेगरीज कवर किए कि नहीं किए, ठीक है। लेकिन क्या होता है, FR का सिलेबस बहुत बड़ा है, तो काफी लोग जूझ रहे हैं अभी ऐसा टाइम पे कि सर ये इतना सिलेबस बड़ा कंट्रोल में नहीं आ रहा है हमारे, कर लिया लेकिन रिवीजन करने में यार वो खत्म ही हो, ये पेट्रोल खत्म ही नहीं होता है, है ना, वो ऐसा वाला हिसाब है सर, FR खत्म ही नहीं होता है। तो मैंने क्या किया, आपके लिए कैटेगरीज बना दी। मतलब जिसके पास टाइम का कंस्ट्रेंट है या जिसको लग रहा है कि मेरे से FR संभल नहीं रहा है, तो आपको मालूम पड़ेगा कि कौन से कौन से कैटेगरी करने पे आपके आराम से सिक्सटी सेवेंटी FR में निकल जाते हैं। मैं यहाँ फोर्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, FR में कोई फोर्टी के लिए पेपर देता ही नहीं है। FR में अगर आप वैसे पेपर दे रहे हो तो बहुत प्रॉब्लम है फिर उसके अंदर, आपको आराम से सिक्सटी सेवेंटी एम करना चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा कौन से कौन से कैटेगरीज में आपने कैसे कैसे बांट रखा है, फोकस एरिया भी बताऊंगा, हर हर चैप्टर के अंदर बताऊंगा कि कौन से कौन से चीज पर फोकस करना है आपको। उसके अलावा अगर आपका ये चीज नहीं भी हुआ है तो कैसे कवर कर सकते हो आप, ठीक है, वो सब बताऊंगा। वीडियो को प्लीज लास्ट तक देना, शॉर्ट सा वीडियो रखूंगा। शुरू करते हैं। तो बेसिकली मैंने FR को टोटल अगर आप देखोगे तो एक दो तीन चार पांच और छह कैटेगरी के अंदर बांट दिया है। तो FR का पेपर होता है 125, 126 मार्क्स का अप्रोक्सीमेटली आता है, 100 मार्क का अटेम्प्ट करना होता है अपने को, ठीक है। तो अब सबसे पहले जो कैटेगरी है वो आपकी सीएफएस वाली कैटेगरी। सीएफएस में आते हैं चार इंडेस, 103, 110, 111, 28, मतलब एग्जाम में आने वाले चार इंडेस आते हैं, बराबर। तो 103 और 110 ये दो में तो आप अगर बड़े प्रैक्टिकल क्वेश्चन कवर कर लोगे तो भी आपका काम बन जाएगा। सर बड़े बड़े प्रैक्टिकल वाले कौन से? अरे जिसमें बैलेंस शीट वगैरह बोलते हैं, जिसमें बड़े बड़े क्वेश्चन में सारे एडजस्टमेंट कवर हो जाते हैं। अगर आपने वो क्वेश्चन भी संभाल लिया ना अच्छी तरीके से तो भी आपका काम आराम से हो जाएगा। क्यों सर छोटे क्वेश्चन नहीं आते क्या? अरे आते ना, पांच पांच मार्क के क्वेश्चन भी आते हैं, लेकिन अगर आपने ये संभाले हुए हैं ना अच्छे से तो वो स्मॉल क्वेश्चन आपका ऑटोमेटिकली एग्जाम में क्रैक हो जाएंगे। तो ज्यादा फोकस बड़े वाले क्वेश्चन पे करना। अगर आपको ये भी जानना है कि कौन से फोकस क्वेश्चन है, नंबरिंग वगैरह चाहिए, तो आप मेरे रिविजन वीडियोस रिफर कर रहे हो, है ना, यूट्यूब पे मैंने डाल रखा है, तो उसमें मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि कौन से आपके क्वेश्चंस फोकस एरिया पे होने चाहिए, ठीक है। अगर रिवीजन वीडियोस नहीं पता तो मेरा प्लेलिस्ट है यूट्यूब के ऊपर ही, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, वो आप चेक कर लेना, ठीक है। वहां आपको रिवीजन वीडियोस मिलेगा, वहां मैंने मार्क भी करवा रखा है। तो 103, 110 अच्छे से कर लो क्योंकि हर बार आता ही आता है और मैक्सिमम केस में कंपलसरी में भी आ जाता है, ठीक है। उसके अलावा एक है ट्रिपल वन जॉइंट अरेंजमेंट्स, तो इसमें एक क्वेश्चन है जिधर वो आइडेंटिफाई करने बोलता है कि जॉइंट ऑपरेशन है कि जॉइंट वेंचर है, वो छह केस, छह केसेस है, तो वो छह मार्क का क्वेश्चन बन के आ सकता है। उसके अलावा इलस्ट्रेशन 23, 24, 25, ये मेरे किताब का मैं रेफरेंस दे रहा हूँ, ठीक है। अगर आपका उसको दूसरी किताब है तो उसके इसमें रिविजन वीडियो देखना, मैंने बता रखा है कौन से क्वेश्चन है। तो ये तीन क्वेश्चन और एक थियरी वाला क्वेश्चन, ये कर लो तो काम बन जाएगा। Ind AS 28 again a very simple Ind AS, दो टाइप के तो क्वेश्चन होते हैं इसके अंदर, एक इक्विटी मेथड वाला क्वेश्चन और एक लॉस मेकिंग एसोसिएट वाला क्वेश्चन। अगर आपने इसको संभाल लिया तो 20 से 25 मार्क आपके बन जाएंगे। सर अगर मेरा ये वीक है तो, भाई अगर वीक है तो आपको ये कैटेगरी छोड़ के फिर बाकी सब स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी। और मैं बोलता हूँ इसको वीक मत रखो, कंपलसरी में आ जाता है यार। तो सर अभी वीक है तो क्या करूं? तो देखो उस केस में पता है क्या करो आप, अभी काफी लोग मुझे ये भी पूछते हैं सर फास्ट ट्रैक ले सकता हूँ क्या? भाई देखो वो आपके ऊपर है, अगर आपको लगता है कि मेरे को कवर करना है कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स ले लो ना, क्या दिक्कत है? कौन बोलता है पूरा लेक्चर देखने का, फटाफट से जितना पार्ट देखना होता है देख के खत्म करो ना यार, इन्वेस्टमेंट ही तो और क्या दिक्कत है तुमको। और उसके लिए मेरे को काफी बच्चे रिक्वेस्ट भी कर रहे थे, तो मैंने तुम्हारे लिए क्या कर रखा है, मैंने फास्ट ट्रैक पे ना बहुत भयंकर डिस्काउंट दे दिया अभी नवंबर 23 वालों के लिए, ठीक है। मतलब तुमको ऐसा भी है ना कि मेरे को पूरा नहीं देखना है, मेरे को है ना सिर्फ दो तीन, दो तीन बॉक्सेस मेरे को कवर करना है, तो कर लो ना भाई। तुम देख लो मैंने उसका प्राइस भी डाल दिया, किसके पास हार्ड कॉपी रहेगा तो मैंने और भी प्राइस कम कर दिया आपके लिए, तो आप वो ले सकते हो, बीबी वर्चुअल्स पे अवेलेबल है, ठीक है। तो ये वाला ऑफर है ना मेरे ख्याल से नेक्स्ट सेवन टू टेन डेज तक मैं रखूंगा आप सबके लिए, तो आपको चाहिए तो आप ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको कोई भी बॉक्स मतलब कोई भी एक ऐसा कैटेगरी कवर करना तो आप कर सकते हो उसमें से। तो ये सीएफएस वाले कैटेगरी के 20 से 25 मार्क निकल जाएगा। उसके बाद next category is financial instruments. Again बहुत ईजी है भाई, मतलब तुम बोलोगे वैसे देखने को 150 क्वेश्चन है, लेकिन क्वालिटी क्वेश्चन देखोगे तो गिन चुन के वो आएंगे 20-25 क्वेश्चन, वो मैंने क्लास में बता भी रखे कौन से वाले करने, तो उतने भी कर लोगे ना, उतने भी कर लोगे तो कोई नया क्वेश्चन बन के आएगा तो भी टैकल कर लोगे। क्यों? क्योंकि वो 20-25 ऐसे क्वेश्चन है जो आपके पूरा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कवर कर लेंगे होनली एंड सोनली। तो 20 मार्क आपका आराम से निकलता है और बहुत ईजी है भाई। मैं तो तुमको इतना वो कर दूंगा ना स्टेप वाइज, इतना मैकेनिकल कर दूंगा तुमको मैं कंसेप्ट के साथ, तो तुम बोलोगे भाई क्वेश्चन देखते हाथ चलता है अपना, वैसा वाला हिसाब है। तो अगर किसी का ये तो अच्छे से करना है तो कर लो, नहीं किया हुआ है तो कर लेना, किया हुआ है तो 40 मार्क यहाँ निकल जाता है। लेकिन लड़ाई 40 की ना, लड़ाई 60 70 80 की है, बराबर। तो उसके बाद जो अगली कैटेगरी है वो है 102, 115, 116। अब होता क्या है, 102 और 116 हर बार नहीं आ रहा है, ऑल्टरनेटिव में आ रहा है, पिछली बार नहीं आया था तो इस बार आ सकता है, ठीक है। 115 तो उनका फेवरेट है, हर बार पूछते रहते हैं, लेकिन 115 बहुत बड़ा लगता है लोगों को, तो क्या करने का, ज्यादा फोकस क्वेश्चंस पे करने का। मैंने बता भी रखा है कौन से कौन से क्वेश्चन पे फोकस करना है। इसमें भी अगेन 100 क्वेश्चंस के आसपास है, मैंने आपको बता रखा है 100 में से कौन से 20-25 क्वेश्चन अच्छे से कर लेना। उसके अलावा पास 3 अटेम्प्ट के आरटीपी एमटीपी वाले क्वेश्चंस करके चले जाना, ठीक है। तो ये तीन कैटेगरी करोगे तो मेरे को लगता है 15 से 20 मार्क यहाँ से निकलना चाहिए, ठीक है। ऑन एन एवरेज बोल रहा हूं मैं, ऑफकोर्स 4-5 मार्क 2-3 मार्क ऊपर नीचे हो सकता है, बट निकलता ही है मोस्टली, ठीक है। तो ये तीन आप कैटेगरी, और ये तीन ऐसे कैटेगरी जो आती आती है एग्जाम में, सिर्फ एक 102 116 है जो हर बार कभी कभी नहीं आता है, लेकिन 102 116 दोनों पिछले बार नहीं आया था, तो इस बार आने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी ज्यादा हो ही जाती है। सर आपने हर जगह स्टार स्टार क्या मार्क कर रखा है? स्टार का मतलब आपको लास्ट में बताऊंगा, प्लीज सुनना लास्ट तक। उसके अलावा तो ये तीन बॉक्सेस हो गए आपके, ठीक है। मैंने बता भी रखा है किस पे फोकस करना। अगेन 116 पे एक इंडेक्स है जहां बड़े प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे फोकस करोगे तो आपका काम इजीली बन जाएगा। अच्छा, 116 में एक और क्वेश्चन है, मुझे लगता है आईसीएआई गूगली फेंक सकता है तुम्हारी तरफ। वो कैसा वाला क्वेश्चन है? वो आपके आरटीपी मई 22 वाला क्वेश्चन है। अगर वो अगर आपके पास मेरी किताब है तो मेरी किताब का रेफरेंसिंग क्वेश्चन नंबर 3 एमटीपी आरटीपी वाला सेक्शन, वो एक थियरी क्वेश्चन है बेसिकली। उसमें बोलता है कि बताओ लीज है या नहीं है। वो तीन सिनेरियो है उसके अंदर, तो वो कर लो भाई, वो 4 या 5 या 6 मार्क का आ सकता है। वो गूगली फेंकेगा तो ये पूछेगा तुमसे फिर, मतलब तुम करके कैसा प्रैक्टिकल पूछा ऐसा थियरी वाला क्वेश्चन। तो एक वो थियरी निपटा लो, उसके अलावा सारे बड़े प्रैक्टिकल क्वेश्चन कर लो, गिनती चुनती के 10 12 15 क्वेश्चन निकलेंगे और कुछ निकलेगा नहीं उसके अंदर। तो ये आपकी थर्ड कैटेगरी हो गई। फिर आते हैं फोर्थ कैटेगरी पे। तो ये सारे वो इंडेक्स है जो असेट और लाइबिलिटी के ऊपर बेस्ड है। नहीं नहीं, ये वाले, ये सारे वो इंडेक्स है जो असेट लाइबिलिटी के ऊपर बेस्ड है, बराबर। इसका वेटेज करीबन करीबन ऑन एन एवरेज 20 से 30 मार्क का आता है। सिर्फ एक अटेम्प्ट ऐसा था जहां ये सब मिला के भी शायद 12 या 15 मार्क का आता, लेकिन बाकी, बाकी 10 अटेम्प्ट आप देखोगे ना तो 20 से 30 मार्क, कभी कभी 35 मार्क्स भी निकल जाता है यहां से। तो ये वो कैटेगरी है, ठीक है। तो ये कर लेना चाहिए, इसमें सारे असेट वाले इंडेक्स और लाइबिलिटी वाले इंडेक्स है, ठीक है। तो वो आप करके जाओगे तो 20 से 30 मार्क आपका यहां निकल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। अब इसमें मैं बताता हूँ स्टार मार्क क्या है। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो काफी लोग बोलेंगे सर ये पूरे कैटेगरी में भी अगर टाइम बहुत ज्यादा कम है तो मैं ज्यादा फोकस किस पे करूं? करना सब, कोशिश करना जितना कर सको उतना कर लो, लेकिन ज्यादा फोकस किस पे? तो जो स्टार है ना, the star indicates nothing but ultra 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 नहीं अल्ट्रा प्रायोरिटी टॉपिक्स, मतलब वो तो एकदम ही ऐसा है कि ये तो कर ही लेना, इसको तो छोड़ना ही मत वैसा। तो ये आपकी फोर्थ कैटेगरी है, समझ रहे हो, ये वाला ध्यान रखना। उसके अलावा मैंने एक और स्मॉल कैटेगरी बनाई है, ये फिफ्थ कैटेगरी है, ठीक है। इसका नाम क्या है? Analysis of FS and Ind AS 101। अब ये दो ऐसे इंडेक्स है जो हर बार नहीं आते हैं, कभी-कभी आते हैं, और बहुत समय से ये तो आया ही नहीं है। ये पहले एक बार आया था 15-16 मार्क का, उसका बहुत समय से आया ही नहीं है, ठीक है। तो ये दो के कैटेगरी है जहां मैंने बोला है हर अटेम्प्ट में नहीं आता, लेकिन जब आएगा तो 10-15 मार्क का निकल सकता है, स्पेशली ये वाला। इसमें क्या है सर? करेक्टेड बैलेंस शीट, अगर आपको लिखना तो आप लिख सकते हो। इसके अंदर होती है करेक्टेड बैलेंस शीट वाले क्वेश्चन, मतलब ये तब कर पाओगे जब पूरा FR आपने एक बार कर रखा है। काफी बच्चे छोड़ देते हैं यार ये, मैं बोलता हूँ मत छोड़ो, पता है क्यों? आपको एक सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ। सपोज आईसीएआई को पेपर थोड़ा ट्रिकी बनाना हुआ तो कभी कभी है ना वो सीएफएस कंपलसरी में नहीं पूछेगा शायद, तो उसके बदले क्या पूछेगा फिर? उसके बदले ये पूछ लेगा फिर। कंपलसरी में दो तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आ जाएगा, या फिर ये आ जाएगा, या फिर सीएफएस आ जाएगा, ऐसा। ऑफकोर्स फोर्थ चीज हो सकती है, बट मोस्टली ये आता है। तो कभी उनको गुगली फेंकना हुआ, कभी अगर उनको इन तीन में से किसी का वेटेज कम करना हुआ है ना, तो वो यहाँ, यहाँ पूछेंगे फिर, तुम समझ रहे हो। तो ये ध्यान रखना। देखो बहुत एनालिसिस किया हुआ है मैंने उसके ऊपर, ठीक है। उसके बाद ये आपकी फिफ्थ छोटी सी कैटेगरी मैंने बनाई थी। उसके बाद एक आखिरी कैटेगरी है जो बाकी सारे इंडेक्स है उस कैटेगरी के अंदर मैंने डाल दिए, ठीक है। वो स्मॉल स्मॉल इंडेक्स है जो काफी बच्चे छोड़ के जाते हैं। तो अगर आपका ऊपर किधर भी कॉम्प्रोमाइज है तो नीचे वाला अच्छे से कर लेना। मतलब देखो आप ये 6 में से ना 4 या 5 भी अच्छे से कर लोगे तो भी आपका 7-70 मार्क निकल जाएंगे, ठीक है, ऑन एन एवरेज, मतलब अप्रोक्सीमेशन देखोगे तो निकल जाएगा। मैं तो कहता हूं कि सब करना चाहिए, लेकिन टाइम का क्वेश्चन है तो you are smart enough to plan things out, बराबर। इसके अंदर भी मैंने आपको वो स्टार दे रखा है, तुम समझ रहे हो क्या? और इसमें मैंने स्पेसिफिकली बोल रखा है ज्यादा फोकस क्वेश्चन पे करो। तो बेसिकली मैं आपका कंटेंट कंसाइज करने का ट्राई कर रहा हूं। मैंने आपको है ना सबके अंदर फोकस एरिया बता रखा है, इसके अंदर भी बता रहा हूं कि टाइम कम पड़ता है ना कभी कभी तो खत्म ही नहीं हो रहा है। अरे सीधा फटाफट क्वेश्चंस करते हुए चलो। अगर पहले एक बार कंसेप्ट कर रखा है तो क्वेश्चन पर डायरेक्ट जंप मार सकते हो, या फिर कंसेप्ट करने के लिए मेरे रिवीजन वीडियो यूज कर लो, रिवीजन में कंसेप्ट फटाफट सुन लो, समझ गया, अब क्वेश्चन पर जंप मार लो फटाफट। और सारे क्वेश्चन थोड़ी ना करने, मैंने क्लास में बता रखा ना, उतने क्वेश्चन करो, कहानी खत्म, उतनी काफी हो जाता है उतना। तो ये भी थर्टी से फोर्टी मार्क्स का निकल जाता है, है ना, मिनिमम मतलब ट्वेंटी फाइव थर्टी के रेंज में, और फोर्टी तक जा सकता है। ये फोर्टी कब आएगा? जब ऊपर किधर आईसीएआई कॉम्प्रोमाइज करेगा, तुम समझ रहे हो क्या? तो ये मैंने उस हिसाब से आपके लिए छह कैटेगरी बना दी। हर कैटेगरी में मैंने आपको ये भी बताया कि अल्ट्रा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं, और स्पेसिफिकली जो पहली तीन कैटेगरी है वो स्पेसिफिकली ऐसी कैटेगरी है जो आती ही आती है, और कभी इधर किधर कॉम्प्रोमाइज करना हुआ तो ध्यान रखना वो यहां से पूछेगा। फिर एक स्मॉल जो कैटेगरी आपके लिए बना के दी थी, ठीक है। तो आप इसको अपने बेनिफिट के हिसाब से यूज कर सकते हो। मैं इसको Telegram पे डाल दूंगा, आपको लिखने की मेहनत मत करना, Telegram पे आप जाओगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसका आखिरी बात बता दूं, अगर आपको नीड लगती है तो ही फास्ट ट्रैक लेना, अगर आपको नीड नहीं लगती है तो मत लेना, और लेना है तो मैंने इसके प्राइसेस ड्रास्टिकली रिड्यूस कर दिए ताकि आप बेनिफिट ले सको और अपना नवंबर टाइम में जो भी आपको जितना जिस तरीके से भी बेनिफिशियल हो सके आप इसको यूज़ कर सकते हो। आपको लगता है कि मेरे को कोई कैटेगरी है पाँच छः सात इंडेक्स जो देखने, देखो खत्म करो ना, क्या दिक्कत है। किताब पढ़ी है तो विदाउट हार्ड कॉपी वाला ले लो, ई बुक नहीं मिलेगी, ध्यान रखना। किताब पढ़ी है तो ही ये वाला ऑप्शन लेना, वरना विद हार्ड कॉपी वाला ऑप्शन ले लेना, ठीक है। उसके अलावा आ, मेरे को लगता है जो भी रेलिवेंट लगेगा आपके लिए मैं इस चैनल के ऊपर डालता है चलूंगा, तो प्लीज सब्सक्राइब करके रखो ताकि आप, ताकि आपको जो भी यूजफुल चीजें मिलते हुए चले। उसके अलावा अगर हेल्पफुल लगा तो कमेंट करके जरूर जाना, शेयर जरूर करना, ठीक है। पसंद आए तो लाइक दबा देना, ठीक है। और अगर यहाँ तक देखा है तो एक आखिरी बात बोलूंगा, मेहनत करना मत छोड़ना, मतलब there is no shortcut to success, ठीक है। मेहनत तो करनी ही है, बस गिवन टाइम में जो बेस्ट कर सके वो फिटिंग करने का ट्राई करना। ये शॉर्टकट की तरह कभी मत देखना सीए को कि मैं क्या इतना सा कर लूंगा तो मेरा काम बन जाएगा, नहीं, there is no shortcut to success, ठीक है। मेहनत तो करनी पड़ेगी, बस हाँ बहुत सारा है करने को, समय कम है, तो you can plan things out. तो इसलिए मैंने आपके लिए एक स्पेशल सा वीडियो बना के रखा है। तो I hope this was helpful. Thank you so much everyone, keep working hard and best of luck for exams. Okay, so thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye.